Hey guys, this is Subo Maghrawal and you're watching Cyberbaba. So friends, आज की इस वीडियो में बात करेंगी कुछ browser shortcuts की, जिनने जानकर आप उपने browsing experience को और ज़दा enhance कर सकते हैं. तो यार, इन मैं से बहुत सारे browser shortcuts हैं, हो सकता है जो कि आपको पहले से भी पता हूँ. बट आज की इस वीडियो में आपको कुछ और shortcuts बताने वाला हूँ, जो कि आपके लिए जानना बहुत ही ज़्यादा जलूरी है. तो इन्हें अच्छे समझने के लिए हम चलते हैं सीधा laptop screen पर. ओके गाईज, तो बात करते हैं हम अपने सबसे first shortcut की, जो कि यह control plus L. जो second shortcut है, वह है control plus enter. तो यहाँ पर आप देखेंगे, अगर यहाँ पर मैं किसी भी website का URL टाइप करता हूँ, यसे कि यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ, wing, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने wing को टाइप किया, बट अगर आप control के साथ enter keys को press करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि dark clear side open हो चुकी है, मलब ना ही आपको www और ना ही .com लगाने की जरूरत पड़ेगी, तो यह भी एक बहुत ही अच्छा shortcut है, बढ़ते हम अपने अगले shortcut की तरप, चुकिए alt plus enter, तो अगर यहाँ पर हम टाइप करते हैं किसी भी URL को, जैसे कि यहाँ पर मैं टाइप करता हूँ go ready, अब इस go ready को अगर मैं new tab पर open करना चाहता हूँ, तो simply मुझे press करना है alt plus enter, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे URL new window पर open हो चुका है, बढ़ते हैं अपने अगले shortcut की तरफ, जो कि है escape, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे यहाँ आपको keyword पर एक escape की button मिलती है, अगर आप किसी भी page को load करते हैं, या फिर आप किसी भी page को open कर रहे हैं, और अगर आप इसके दौरान escape की button को press करेंगे, तो यहाँ पर आपका page hold पर हो जाएगा, एक्जाम्पल के लिए हम किसी website को open करते हैं, हम इसे open करते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे, मैं button को press कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि loading stop हो चुकी है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे, मैं भी लोड नहीं हो रही है, तो यह भी बहुत ही अच्छा shortcut है, बढ़ते हम अपने अगले shortcut की तरफ, जो कि है reload, तो अगर आप इस page को reload करना चाहते हैं, simply आपको press करना है control plus R को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि हमारा page reload हो चुका है, तो यहाँ भी एक अच्छा shortcut है, बढ़ते हम अपने अगले shortcut की तरफ, जो कि है home, तो अगर आप किसी भी page से homepage पर जाना चाहते हैं, जिसके लिए simply आपको press करना है, alt plus home, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि हम अपने homepage पर आच चुके हैं, यहाँ पर कोई भी default homepage set नहीं है, अगर यहाँ पर कोई भी default homepage set होता, तो हम directly उसी page पर पहुंचते, बढ़ते हम अपने अगले shortcut की तरफ, जो कि है bookmark, तो अगर आप किसी भी site को bookmark करना चाहते हैं, तो इसे आप keyword के माद्यम से भी आसानी से कर सकते हैं, simply आपको करना क्या है, आपको control के साथ press करना है D को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, bookmark window open हो चुकी है, अब directly यहाँ से आप अपने किसी भी website को bookmark कर सकते हैं, कोच इस तरह है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारी website bookmark हो चुकी है, बढ़ते हम अपने अगले shortcut की तरफ, जो कि है history, तो अगर आप अपने browser की history चेक करना चाहते हैं, simply आपको press करना है control plus H, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि आप history वाले page पर आज चुके हैं, अब directly यहाँ से आप किसी भी history को चेक कर सकते हैं, अब अगर हम बात करें history clear की, कि कैसे आप keyboard से history को clear करेंगे, simply आपको hold करना है control, shift और delete, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपके सामने एक new window open हो चुकी है, जो कि है clear browsing data, तो directly आप यहाँ से browsing data को clear कर सकते हैं, बरते हम अपने अगले shortcut की तरफ, जो कि है download history, तो अभी हमने देखा था browser history, अब बात करते हैं, आप download history की, तो अगर आप download history को चेक करना चाहते हैं, आपने क्या-क्या download किया है, simply आपको control के साथ press करना है J, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी download history open हो चुकी है, बरते हम अपने अगले shortcut की तरफ, जो कि है new tab, तो अगर आप keyword से new tab को open करना चाहते हैं, simply आपको press करना है control plus T, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी new tab open हो चुकी है, बरते हम अपने next shortcut की तरफ, जो कि है close tab, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी multiple tab open है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं Google, Bing, Cyberbaba, Download, तो इन वैसे अगर आप किसी separate tab को close करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि इस Cyberbaba वाले tab को close करना है, simply आपको keyboard से press करना है control plus W, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी यह tab close हो चुकी है, अगर आप Alt के साथ F4 प्रेस करेंगे, तो हमारा browser close होगा, पर अगर आप किसी भी tab को close करना चाहते हैं, तो आपको press करना है control के साथ W, बढ़ते हैं हम अपने अगले shortcut की तिरफ, जो कि है moving tab, तो अगर आप किसी एक tab से दूसरी tab पर जाना चाहते हैं, जैसी कि यहाँ पर आप दीख सकते हैं, Google से मैं Bing पर आना चाहता हूँ, अभी यहाँ पर आप दीख सकते हैं कि मैं download पर हूँ, तो इसके लिए हम जिस shortcut को use करते हैं, वह है control tab, simply आपको hold करना है control को और press करना है tap, तो यहाँ पर आप दीख सकते हैं कि हमारी tab चेंज हो रही है, अभी हम Google पर हैं, देन Bing, देन download, तो यह भी एक बहुत ही अच्छा shortcut है, बरते हम अपने अगले shortcut की तरफ, चो कि यह new browser, तो अगर आप किसी भी new tab को न उपन करके, किसी भी new browser को उपन करना चाहते हैं, जैसी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह multiple tab है, बट यहाँ पर मैं एक new browser उपन करना चाहता हूँ, simply मुझे hold करना है control की को, और press करना है N, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि हमारा new browser उपन हो चुका है, तो यह भी एक बहुत ही अच्छा shortcut है, बरते हम अपने अगले shortcut की तरब, जोगी है control, shift और T, तो अगर आप से गलती से कोई tap close हो जाती है, जैसी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, अभी हमारे सामने bing है, इनके सगर दुखे से मुझे tap close हो जाती है, तो आप अप असे recover भी कर सकते हैं, simply आपको hold करना है, control की को, shift की को, और आपको press करना है T, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, वही same tap हमारे सामने फिर से open हो चुकी है, बरते हम अपने next shortcut की तरब, जोगी है full screen, तो यहाँ पर अभी आप देखेंगे, कि हमारा यह browser full screen पर नहीं है, अगर आप इसे full screen में करना चाहते हैं, simply आपको keyword से press करना है F11, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि हमारा browser full screen पर हो चुका है, अगर आप इसे फिर से back to normal screen पर लाना चाहते हैं, Simply आपको press करना है F11 तो कुछ इस तरह से आप अपने browser को full screen से normal screen में कर सकते हैं बढ़ते हम अपने next shortcut की तिरब चो कि है incognito mode तो अगर आप अपने browser से incognito tab को open करना चाहते हैं Simply आपको करना क्या है आपको control key को hold करना है shift को hold करना है और आपको press करना है N तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि हम incognito mode पर आच चुके हैं तो यहार फिलाल कि इस वीडियो में इतना ही अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे जरूर लाइक करें अगर आप मार्चल पर new है तो आप मार्चल को subscribe भी करें एक नई वीडियो में आपसे फिर मुला गात होगी तब तब के लिए हैस्टेग Cyber Baba